नमश्कार दोस्तों हमारे यूट्यूब चैनल फिट्नेंस गूरू में आपका हार्द एक स्वागत है आप गर्ब निरोदक गोलियों के बारे में तो जानते ही है लेकिन ये हमारे शरीर पर किस तरह से कार्य करती है और हमारे शरीर को किस परकार से हाली पहुंचा सकती है ये सबसे दूसरा पसंदीदा तरीका होता है अधिकतर महिलाओं का यह सवाल होता है कि यह गोलिया काम कैसे करती है गोलिया खाने से शरीर में क्या बदलाव होते हैं जिससे कि प्रेगनेंसी रुक जाती है वैसे तो कई बार महिलाए गर्ब निरोदक गोलिया लेने से पहले ड कैसे अंचाही प्रेगनेंसी को रोक देती है सबसे पहले हम आपको यह बताना चाहेंगे कि OCP दो परकार की होती है कमबाइंड OCP जिसमे की एस्टोजन और प्रोजेस्टोन दोनों होते हैं प्रोजेस्टोन गोलियां जिसे मिनी गोली के रूप में भी जाना जाता है इसमें केवल प्रोजेस्टोन ही होते हैं यह गर्ब निरोदक दवाईयों के परकार पर निर्भर करता है जब आप एक कमबाइंड गोली लेते हैं तो दोनों हर्मोन एस्टोजन और प्रोजेस्टोन पर काम होता है और यदि आप केवल प्रोजेस्टोन की गोली लेते हैं तो केवल एक हर्मोन पर काम होता है प्रोजेस्ट्रोन हर्मंतीन अलग अलग स्तरों पर कारिया करता है पहले ये ओविलेशन को रोगता है जिसका सिधा अर्थ होता है कि कोई भी अंडे नहीं निकलते है इसका नतीज़ा यह होता है कि फर्टिलाइजेशन नहीं हो सकता है और यदि अंडे निकलेंगे ही नहीं तो fertilization नहीं हो पाएगा और इसलिए गर्भावस्ता को रोग दिया जाता है fertilization को यह रोगता है यह cervical mucus को गाड़ा कर देता है जिसे कि sperm गर्भाशे में नहीं जा पाते हैं जाहिर सी बात है मोटा होने पर sperm अंडे के लिए अपना रास्ता नहीं ले पाते हैं चूंकि यह अंडे तक पहुंचने में विफल हो जाते हैं जिससे कि fertilization की संभावनाय प्रभावित होती है जो कि गर्भावस्ता को रोग देती है तीसरा यह endometrium की स्थर पर कार्य करता है जैसे कि endometrium की परत पतली होती है यह आरोपन के लिए मुस्किल बना देता है इसलिए यदि भले ही endometrium हो जाएं ब्रून एंडोमेटियम से चिपकने में विफल रहता है जिससे गर्भावस्ता की संभावनों में बादा उत्पन हो जाती है एस्टोजन हार्मोन कंबाइंट पिल्स में एस्टोजन हार्मोन की उच्च मातरा होती है जब शरीर में एस्टोजन का स्थर उच्च होता है तो यह हार्मोन FSH यानि की फॉलिकल स्टिमिलेटिंग हार्मोन को दपा देता है जिससे की गर्भावस्ता को रोखने में मदद मिलती है FSH हारمون ओवियूलेशन में एक महत्पूर्ण भूमिका निभाता है और इसलिए FSH का निमनस्तर ओवियूलेशन को रोकता है और इस तरह गरबावस्ता की समझाय कम हो जाती है तो इस परकार से ये पिल्स आपके गरबावस्ता को रोकने में मदद करती है तो यदि आपको हमारी ये जानकारी पसंद आई हो तो किरपे इसे लाइक अवश्य करें और इस जानकारी को अपने मित्रों सगे संबंदियों तक पहुंचाने के लिए किरपे इसे शेयर करना बिल्कुल भी ना भूले धन्यवाद दोस्तु